हाय फ्रेंड, जैसा कि हमने कहा था हर हफ्ते अब एक केस लॉ पर चर्चा की जाएगी। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम केस लेते हैं हुसैनारा खातून बनाम बिहार राज्य। यह केस कई मामलों में से संबंधित इसमें निर्णय दिया गया है और यह आपके लिए बहुत उपयोगी है। यह केस है 1979 का। तो दोस्तों हम आगे बात करते हैं। इसमें सबसे बात की गई है सबसे पहले प्री ट्रायल डिटेंशन यानी विचारण पूर्व हिरासत। अगर किसी भी व्यक्ति को अगर विचारण के पहले अगर गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उससे संबंधित भी इस केस में बात की गई थी। इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित लेखों ने बिहार राज्य में न्यायालयों में मुकदमे की प्रतीक्षा में वर्षे से वर्षों से जेल की सलाखों के पीछे बड़ी संख्या में पुरुषों, महिलाओं और बच्चों की उपस्थिति का खुलासा किया। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि अगर कोई एक्यूज्ड है और उसका भी ट्रायल शुरू नहीं हुआ है, अगर वह जेल में बंद है तो ऐसी बड़ी मात्रा में बिहार में महिलाएँ पुरुष जेल में बंद थे, तो उसका इसमें खुलासा हुआ। इसमें कानूनी प्रश्न क्या बनता है, क्या इसमें से लीगल क्वेश्चन बन सकते हैं? यहाँ कानूनी सवाल यह था कि अभियुक्त के मौलिक अधिकारों और राज्य के कर्तव्य पर, जैसा कि संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए में गरीबों को मुँह मुफ्त कानूनी सेवाओं के संबंध में व्यक्त किया गया है कि क्या लंबित विचारण प्रणाली डिले डिले ट्रायल सिस्टम में इन सेवाओं के इनकार करने का मतलब भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में निहित व्यक्ति के जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के खिलाफ माना जाएगा। यानी आप ऐसा समझ सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति को प्री प्री ट्रायल गिरफ्तार किया गया है और बहुत दिनों से गिरफ्तार किया गया है तो आर्टिकल 39 ए का वायलेशन तो हो ही रहा है, इसके अलावा आर्टिकल 21 का वायलेशन हो रहा है। तो इसमें इस मामले को उठाया गया था इस केस में। इसमें निर्णय क्या दिया था सुप्रीम कोर्ट ने? न्यायालय के अनुसार इन व्यक्तियों की विचारण शुरू होने से पहले लंबे समय तक कैद में रखकर बुनियादी स्वतंत्रता से वंचित किया गया है और इस प्रकार यह मानवाधिकार का घोर उल्लंघन है। न्यायालय ने यह पाया कि कानूनी और न्यायिक प्रणाली निर्धन और गरीबों के नुकसान के लिए काम कर रही है। न्यायालय ने भारतीय न्यायिक प्रणाली की पुनर्गठन का आह्वान किया। अब इसमें जमानत के बारे में भी बात की गई है। पहला बात किसने किया गया? पहला बात किया गया प्री डिटेंशन यानी न्यायिक अगर किसी व्यक्ति का ट्रायल किया जा रहा है उससे पहले गिरफ्तारी की गई उसके बारे में बात किया गया। सेकंड बात किया गया आपके थर्टी नाइन ए के आर्टिकल थर्टी नाइन ए के बारे में बात की गई। सेकेंड थर्ड बात की जा रही है जमानत के बारे में। न्याय को गरीबों की पहुंच और समझ से बाहर रखने के लिए जमानत देने की एक अत्यधिक असंतोषजनक प्रणाली को जिम्मेदार पाया गया। यह व्यवस्था गरीबों पर अत्यधिक कठोर थी और केवल अमीरों के लाभ के लिए काम करती थी। न्यायालयों द्वारा निर्धारित भारी राशि के कारण जमीन गरीब जमानत लेकर अपनी रिहाई सुनिश्चित नहीं कर सकते थे। न्यायालय ने कहा कि केवल प्रतिभूति के साथ विचारण से पहले जमानत पर छोड़े जाने वाली पुरानी प्रथा को बंद करने का आह्वान किया। न्यायालय ने आर्थिक दायित्वों के बिना व्यक्तिगत जमानत पत्र पर रिहाई का भी समर्थन किया कि मतलब अगर सामने वाला बं, बंदा बहुत गरीब है तो आप उसकी व्यक्तिगत जमानत पत्र पर भी आप रिहाई आप दे सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, जमानत प्रणाली जैसा कि आज चल रही है, गरीबों के लिए बड़ी कठिनाई पहुँचने वाली प्रक्रिया है। अगर हम वास्तव में गरीबों की बुरे प्रभावों को समाप्त करना चाहते हैं और न्याय देने में गरीबों के साथ निष्पक्ष और न्यायपूर्ण व्यवहार सुनिश्चित करना चाहते हैं तो यह आवश्यक है कि जमानत प्रणाली में पूरी तरह से सुधार किया जाए, ताकि गरीबों के लिए न्याय के हित को खतरे में डाले बिना मुकदमे से पहले रिहाई प्राप्त करना संभव हो। और अब हम आगे बात करते हैं इस केस में, इसमें speedy trial के बारे में भी बात किया गया है। न्यायालय के अनुसार न्यायालयों की स्थापना, अन्वेषण या जाँच तंत्र को मजबूत करने, अधिक न्यायाधीशों की नियुक्ति आदि जैसे आवश्यक कदम उठाकर त्वरित विचारण के लिए अभियुक्त के मौलिक अधिकार को लागू करना राज्य का कर्तव्य था। मतलब एक केस को ज़्यादा सालों तक न घसीटा जाए, जल्दी उसमें डिसीजन दिया जाए। एक व्यापक कानूनी सेवा कार्यक्रम की शुरुआत को समय की आवश्यकता पाया गया। इस तरह के कार्यक्रम को गरीबों की जमानत प्राप्त करने या उनकी गरीबी के कारण वकील नियुक्त करने में असमर्थता की समस्या के समाधान के रूप में देखा गया। न्यायालय ने संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए को भी लागू किया इस केस में। तो आपने क्या क्या पाया? आपने प्री डिटेंशन प्री डिटेंशन पाया, जहाँ पे किसी भी व्यक्ति को हिरासत के पूर्व गिरफ्तार किया गया। आपने थर्टी नाइन ए की एप्लीकेबिलिटी देखी। आपने इसके अलावा स्पीडी जस्टिस, speedy trial की बारे में इस केस के बारे में जाना। और आगे न्यायालय कहता है कि यह प्रत्येक आरोपी का एक संवैधानिक अधिकार है जो गरीबी, निर्धनता या असंबद्ध स्थिति जैसे कारणों से वकील को नियुक्त करने और कानूनी सेवाओं को सुरक्षित करने में समर्थ है। ऐसे मुद्दों में सरकार की एक वकील प्रदान करने की जिम्मेदारी है कि आप उसे एक वकील दें। सरकार को यह जिम्मेदारी निभानी होगी। यदि मामले की परिस्थितियों और न्याय की आवश्यकता है कि बशर्ते कि आरोपी व्यक्ति से वकील के प्रावधान पर आपत्ति न करे, यानी ऑब्जेक्शन न करे। उपरोक्त तर्क के आधार पर न्यायालय ने इंडियन एक्सप्रेस के दो अंकों में उल्लिखित विचाराधीन कैदियों को बिना किसी आर्थिक दायित्व के मुचलके पर रिहा करने का फैसला सुनाया कि आप दो व्यक्तियों को रिहा कर दीजिए। Thank you दोस्तों। हमें।